Hello and welcome to Desi Pataka मैं हूँ आराधना आपके साथ। बिग बॉस सीजन 18 शुरू हो, उससे पहले ही शो को एक बहुत बड़ी पनौती लग चुकी है। जी हाँ बहुत बड़ा झटका लग चुका है शो को। क्या है पूरी खबर? चलिए आपको बताती हूँ, लेकिन उससे पहले आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें। बिग बॉस 18 5 अक्टूबर से शुरू हो रहा है और बड़े बड़े एक्टर्स के नाम सामने आ रहे हैं। ये पहली बार है कि इतने बड़े बड़े नाम, भारी भरकम नाम सामने आ रहे हैं। लेकिन अब ऐसे में शो शुरू होता, उससे पहले ही एक बहुत बड़े एक्टर ने बैकआउट कर दिया है। जी हाँ मैं बात कर रही हूँ धीरज धूपर की। धीरज धूपर फ़िलहाल शो रब से है दुआ कर रहे हैं और उसका अभी ऑफ़ एयर होने का कोई इरादा नहीं है उस शो का। अगले महीने वो शो ऑफ़ एयर होगा। और ऐसे में जब सेट पर मौजूद लोगों से इस बारे में जानने की कोशिश की गई तो उन्होंने यही कहा कि धीरज बिग बॉस में आ रहे हैं, ये पूरा एक पब्लिसिटी स्टंट है। He is not doing any Bigg Boss और वो रब से है दुआ ही कंटिन्यू करने वाले हैं। लेकिन अब ऐसे में आज धीरज ने भी एक पोस्ट डाली है जिससे इन बातों को और हवा मिल गई है। धीरज ने लिखा है My biggest flex is that nobody ever knows what really going on in my life, where I am, who I am with, or my next move, unless I make it known. मतलब मेरी लाइफ में क्या चल रहा है, मैं कहाँ हूँ, कैसे हूँ, मेरा अगला मूव क्या होगा, ये किसी को नहीं पता होता जब तक मैं नहीं बताता। Therefore any therefore anything anyone says is just an assumption. इसका मतलब कहीं भी कोई भी कुछ भी कहता है तो वो सिर्फ़ एक अजम्पशन है। Privacy is my luxury, privacy is my peace. In short, Dheeraj ने शो के लिए मना कर दिया है और मुझे लग रहा है जो पैसा ये धीरज को ऑफ़र कर रहे थे उसकी जगह वो पैसा किसी और बड़े टीवी एक्टर या एक्ट्रेस में ये लोग इन्वेस्ट करने वाले हैं। लेकिन धीरज ने एज ऑफ़ now show के लिए मना कर दिया है। आप क्या कहेंगे? Will you miss Dheeraj Dhoopar? Comments में आप जरूर लिखें। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।